Hello everyone, welcome to my channel. You are watching English Study. Hey everyone, आज की इस वीडियो के द्वारा हम अपने Vocabulary स्किल्स को इम्प्रूव करेंगे। इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं 100 English words. Okay, listen. Listen का अर्थ होता है सुनना। लिसन। रिमाइंड। रिमाइंड का अर्थ होता है याद दिलाना, स्मरण कराना, ठीक है। रिमाइंड, याद दिलाना। डिनाई, इसको हम पढ़ेंगे डिनाई। डिनाई का मतलब होता है मना करना, नकारना। Okay, deny. Next, labour. Labour का अर्थ होता है परिश्रम करना, मेहनत करना, ठीक है, लेबर। करेज। करेज का अर्थ होता है साहस, हिम्मत। करेज। प्रॉपर। प्रॉपर को हम हिंदी में कहते हैं उचित, सही, ठीक, ठीक है, प्रॉपर। रियली। रियली का अर्थ होता है सच में, सचमुच में, वास्तव में। Okay, really. Next, enough. Enough को हम हिंदी में कहते हैं पर्याप्त, काफ़ी। Okay, enough, enough. Special. Special को हम बोलते हैं खास, विशेष, विशिष्ट। ओके, स्पेशल। लिटरली। लिटरली को हिंदी में हम कहते हैं सचमुच या फिर सही में। Okay, literally. रिप्लाई। रिप्लाई का अर्थ होता है जवाब देना, उत्तर देना। Okay, reply. Due to. Due to का अर्थ होता है के कारण, की वजह से। Okay, due to this, due to that, इसका मतलब होता है कारण। डिपेंड। डिपेंड का अर्थ होता है निर्भर होना या फिर आश्रित होना। डिपेंड। कंप्लीट। कंप्लीट का अर्थ होता है पूरा करना, खत्म करना। जब हम कोई कार्य खत्म करते हैं, कंप्लीट। ऑब्टेन। ऑब्टेन का अर्थ होता है प्राप्त करना, हासिल करना। ओके, ऑब्टेन। फिनिश। फिनिश का अर्थ होता है समाप्त करना या खत्म करना। Finish. Okay, next, skip. Skip का मतलब होता है छोड़ देना। ओके, स्किप। बिटर। बिटर का अर्थ होता है कड़वा, कड़वा, बिटर।
एग्री, अग्री को हम हिंदी में कहते हैं सहमत, ठीक है, सहमत होना, राजी होना मतलब एग्री। जस्ट, जस्ट का अर्थ होता है तुरंत या फिर अभी, जस्ट। लिमिटेड, लिमिटेड यानी सीमित। लिमिट का मतलब होता है सीमा और लिमिटेड यानी सीमित। ईवल, ईवल को हम हिंदी में कहते हैं बुराई, दुष्टता, हानि। Okay, evil, evil. Guide, guide का अर्थ होता है मार्गदर्शन करना, रास्ता दिखाना, ठीक है, गाइड करना, गाइड। एडमायर, एडमायर यानी प्रशंसा करना, तारीफ करना, ओके, एडमायर। हेजिटेट, हेजिटेट का अर्थ होता है संकोच करना, हिचकिचाना, ओके, हेजिटेट। ब्लंट, ब्लंट का अर्थ होता है मुंहफट, स्पष्टवादी, ठीक है, ब्लंट। इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस का अर्थ होता है प्रभाव या फिर असर, influence. Give up, give up का अर्थ होता है हार मान लेना या फिर त्यागना, गिव अप यानी हार मानना। विजडम, विजडम को हम हिंदी में कहते हैं अक्ल, बुद्धि, बुद्धिमत्ता, विजडम। एक्सपेक्ट यानी आशा करना, उम्मीद लगाना, ओके, एक्सपेक्ट। समहाउ, समहाउ को हम बोलते हैं जैसे तैसे, किसी तरह, ओके, समहाउ। एनी how यानी किसी भी तरह या फिर चाहे कैसे भी, okay, anyhow. Wellbeing, wellbeing यानी भलाई, हित, कल्याण, ओके, वेलबींग। वेल विशर का अर्थ होता है शुभ चिंतक या फिर हितैषी, जो हमारे बारे में अच्छा सोचता है, हमारी हित की सोचता है, वेल विशर। स्पॉइल, स्पॉइल यानी खराब कर देना, बिगाड़ देना, ओके, इसे इंग्लिश में हम कहते हैं स्पॉइल। रीच, रीच यानी पहुंचना, पहुंचना, reach, okay. Next, convenient, convenient यानी सुविधाजनक, आरामदायक, ओके, कन्वीनियंट। डेलिकेट, डेलिकेट का अर्थ होता है नाजुक, कोमल, संवेदनशील, ओके, डेलिकेट। टॉलरेट, टॉलरेट यानी बर्दाश्त करना, सहन करना, टॉलरेट।
अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट का मतलब होता है लगभग, अनुमानित, ठीक है, हम अनुमान लगाते हैं यानी अप्रोक्सीमेट। फॉरगिव, फॉरगिव का अर्थ होता है माफ़ करना, क्षमा करना, ओके, फॉरगिव। प्रोफिशिएंट यानी कुशल, दक्ष, निपुण। इस वर्ड का यूज़ आप कर सकते हैं किसी की प्रशंसा करते वक्त, प्रोफिशिएंट। एविडेंट यानी प्रत्यक्ष, स्पष्ट, जाहिर, ओके, एविडेंट। शेमलेस, शेमलेस का अर्थ होता है निर्लज, बेशर्म, ओके, शेमलेस। राइट here यानी यहीं, इसी जगह, ओके, राइट here. सीरियस यानी गंभीर, चिंताजनक, ओके। स्पेंड, इसका अर्थ होता है खर्च करना, बिताना, ओके। लेट, लेट यानी अनुमति देना, किसी चीज़ को होने देना, लेट। ऑपोजिट यानी विपरीत, किसी चीज़ का उल्टा, ओके, ऑपोजिट। आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल का अर्थ होता है बनावटी, झूठा, ओके, आर्टिफिशियल। स्टिल, स्टिल को हिंदी में हम कहेंगे फिर भी या फिर अभी तक, ओके, स्टिल। अफेक्शन, अफेक्शन का अर्थ होता है स्नेह, मोह, ओके, अफेक्शन। सर्व, सर्व यानी सेवा करना, सेवा करना, ओके, सर्व। आफ्टर, आफ्टर का अर्थ होता है के बाद, ठीक है, के बाद, आफ्टर। और बिफोर का अर्थ होता है के पहले, ओके, पहले यानी बिफोर। स्नीज, स्नीज का अर्थ होता है छींकना, ओके, छींकना, स्नीज। लेजर, लेजर का अर्थ होता है फुर्सत, आराम या फिर खाली समय, ओके, लेजर। वेट, वेट यानी इंतज़ार करना, प्रतीक्षा करना, okay, wait. Then we have crack finger यानी उंगली चटकाना, उंगली चटकाना यानी क्रैक फिंगर। मेजॉरिटी, मेजॉरिटी का अर्थ होता है बहुमत। प्रेडिक्शन, प्रेडिक्शन यानी भविष्यवाणी, जो भविष्य के बारे में पहले ही अंदेशा करते हैं यानी प्रेडिक्शन। ऑलरेडी, ऑलरेडी का अर्थ होता है पहले ही, पहले से, ओके, ऑलरेडी।
अपोलोजाइज, अपोलोजाइज यानी माफ़ी मांगना। ऑलवेज, ऑलवेज का अर्थ होता है हमेशा, सदैव या फिर सदा, ठीक है, ऑलवेज। डल, डल यानी सुस्त या फिर आलसी, जो आलसी लोग होते हैं उनके लिए हम कह देते हैं कभी-कभी डल। विश, विश का अर्थ होता है इच्छा या फिर कामना करना, ठीक है, विश। इम्प्रेसिव यानी प्रभावशाली, किसी को इम्प्रेस करना यानी किसी पर प्रभाव डालना, प्रभावशाली। इंटेंशन, इंटेंशन का अर्थ होता है इरादा या फिर नियत, ठीक है, इंटेंशन। नेटर, नेटर का अर्थ होता है गुनगुनाना, ठीक है, जैसे हम गाना गुनगुनाते हैं, नेटर। ओके। आइडिया, आइडिया का अर्थ होता है योजना, विचार, ओके, आइडिया। सिविलाइज्ड, सिविलाइज्ड का अर्थ होता है सभ्य, शिष्ट, ठीक है, सिविलाइज्ड, सिविलाइज्ड। डिसीव, डिसीव यानी धोखा देना, डिसीव। अगेन, अगेन का अर्थ होता है पुनः या फिर फिर से, ठीक है, अगेन। नेक्स्ट, मिसगाइड, मिसगाइड का अर्थ होता है रास्ता भटकाना, गुमराह करना, बहकाना, ठीक है। जैसे गाइड का अर्थ होता है मार्गदर्शन करना, मिसगाइड का अर्थ होता है रास्ता भटकाना, ठीक है। प्रवोक, प्रवोक यानी भड़काना, उकसाना या फिर उत्तेजित करना, ठीक है, प्रवोक। नेक्स्ट, रिट्रीव यानी पुनः प्राप्त करना या फिर वापस पा लेना, किसी चीज़ को हम वापस पा लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, मतलब रिट्रीव। स्लाइटली, स्लाइटली यानी कुछ हद तक, थोड़ा सा या फिर ज़रा सा, ठीक है, स्लाइटली। नरिश, नरिश यानी पालन पोषण करना, नरिश। एजिटेशन, एजिटेशन का अर्थ होता है व्याकुलता, घबराहट, बेचैनी, ठीक है, एजिटेशन। एप्ट, एप्ट यानी उपयुक्त, योग्य या फिर लायक, ठीक है, एप्ट। सुपीरियर, सुपीरियर का अर्थ होता है बेहतर, श्रेष्ठतर, उच्चतर, ओके, सुपीरियर। रिपेंट, रिपेंट का अर्थ होता है पछताना या फिर पछतावा करना, ठीक है, पश्चाताप, रिपेंट। अगेंस्ट, अगेंस्ट यानी विरुद्ध, के खिलाफ, के विरुद्ध, ओके, अगेंस्ट। क्लियरली, क्लियरली यानी स्पष्ट रूप से, साफ साफ तरीके से, ठीक है, क्लियरली। डेलिबरेटली यानी जानबूझकर, जानबूझकर कोई कार्य करते हैं जैसे, ठीक है, डेलिबरेटली।
एक्सट्रीमली यानी बहुत ही, बेहद या फिर अत्यधिक, ठीक है, एक्सट्रीमली। ऑफन, ऑफन का अर्थ होता है अक्सर, ठीक है, प्राय, अक्सर, ओके, ऑफन। एस्केप, एस्केप का हिंदी में हम कहते हैं बचना, पलायन करना या फिर कहीं से सुरक्षित निकल जाना, ठीक है, एस्केप, एस्केप। यूजुअली, यूजुअली यानी आमतौर पर। रेयरली, रेयरली का अर्थ होता है कभी कभार या फिर शायद ही कभी, ओके, रेयरली। देयरफॉर, देयरफॉर का अर्थ होता है इसीलिए, ठीक है, इसीलिए, देयरफॉर। समटाइम, समटाइम यानी कभी कभी, कभी कभी, समटाइम। ड्यूरेबल, ड्यूरेबल यानी टिकाऊ, स्थायी, ठीक है, ड्यूरेबल, ड्यूरेबल। एक्सटेंट, एक्सटेंट यानी हद या फिर सीमा, ठीक है, एक्सटेंट। अगेन एंड अगेन यानी बार बार, बार बार, okay, again and again. Liability यानी दायित्व, जिम्मेदारी, ठीक है, लायबिलिटी। स्क्रैच हेड यानी सिर खुजाना, scratch head, okay. Next, hardly, hardly का अर्थ होता है मुश्किल से या फिर शायद ही, ठीक है, हार्डली। एबनॉर्मल, एबनॉर्मल का अर्थ होता है असामान्य, अनुचित, ठीक है, एबनॉर्मल। डिस्प्यूट यानी मतभेद, विवाद या झगड़ा, डिस्प्यूट यानी झगड़ा।
Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.